हेलो एवरिवन यह है वीडियोज वर्ड चैनल और आज की वीडियो में हम एक सिंपल सपोर्टिट बीम की प्रॉबलम को सॉल्व करेंगे एक बार स्टैट प्रो से और एक बार ईटैप से बिल्कु सिंपल है कि बेंडिंग में शियर फॉर्स हम कैल्कुलिट करेंगे और रिजल्ट में दिखेंगे कुछ चेंजिस आता है या नहीं आता है ठीक है तो हम क्या करते हैं एक टेबल बना लेते हैं Microsoft Word में एक टेबल इंसर्ट कर लेते हैं E-Tab और Stead ठीक है यहाँ पर हम डालते हैं E-Tab यहाँ पर डालते हैं Stead यहाँ पर रियक्शन बैंडिंग मॉमेंट शियर फॉर्स डिफलेक्शन यह तीनों चीज़ें हम दोनों सॉफ्टरे से उसको अनलाइज करके यह रिजल्ट हैं फिर कंपेर करेंगे ठीक है चलिए स्टार्ट करेंगे प्रॉब्लम बहुत सिंपल है सिंपल सपोर्टिट वीम है जिस पे 50 किलोन्यूटर का लोड लगा हुआ है और पांच-पांच मीटर का स्पैन दो स्पैन है मतले टोटल फुल स्पैन की लेंद्ध है 10 मीटर material concrete density 25 ले लेंगे cross section अलग ले लेंगे तो सबसे पहले हम स्टैड में करते हैं new project unit लेते हैं meter किलोन्यूटर्ण ठीक एक zero पे मैंने node बनाया उसके बाद उस node को node cursor से select किया और translate किया x direction में link के साथ 10 मीटर one step क्योंकि 10 मीटर का span है हमारा यह आ गया इसके बाद support लगानी है first support यहां से create करनी है pin और second support है हमारी roller fix button में अगर हम f y को छोड़ देते हैं तो roller क्यों ऐसा क्यों जो हमारी roller support है यह y direction में इस पर जो reaction develop हो रही है वो f y develop हो रही है और सब हमने यहां पे zero कर दिये ऐसी लिए add अब इसको हम apply कर देते हैं property define rectangle 0.30.3 concrete ले लेते हैं close अब हम लेते हैं load अच्छा हम cross section तो हमने ले लिया लेकि material और cross section से कुछ फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि हम इसमें self fit नहीं ले रहे हैं तो हमने ले लिया एक member load में concentrated load minus miss downward 50 intensity given to the problem next add और इसको assign कर देते हैं shift और v से यहां load की value हा जाएगी अब print all add clause analyze बहुत simple है एक error RIS में done करते हैं यहां पर click करके देखते हैं data should not after constant command and not any other command हमने इसको property दे दिया है property नहीं दिया है अभी हमने यह property apply नहीं होगी है अब apply हो गई है अब analyze करते हैं done तो सबसे पहले हम post processing में जाते हैं और यहां पर click करेंगे तो reaction कितनी आ रही 25 25 25 यहाएगी symmetric beam है किलो न्यूटन जैसे कि आपको पता है कि अगर हमारा कोई beam है symmetric loading है मालों यहां पर लगा हुआ है 10 kN और यहां पर लगा हुआ है 10 kN और यह spacing equal है तो जो reaction होगी वो total load की half होगी यहने कि 10 10 total load 20 है तो 10 10 इसी तरह 50 हमारा load लग रहा है तो 10 10 25 25 sorry अभी हमने तो stat की देखिए क्यों reaction होगी अब देखते हैं bending moment तो यहां से हम क्या करते हैं bending moment activate करते हैं कान से मैंने activate किया result view value beam result maximum bending moment देखते हैं कितनी आ रही है यह kips में आ रही है double click करके यहां पर देख लेते हैं यहां पर आ रही है kips में हमें चाहिए kilo newton per meter में तो हम क्या करते हैं यह देखो यहां पर आ रही है 2212 इसको convert कर लेते हैं converter है tool unit converter हमें moment convert करनी है किस से inches और kips को convert करना है हमें meter kilo newton तो कितना आ रहा है minus 2 sorry minus तो लागाना है नहीं 2212.686 अनिंग 249.99 तो bending में तो आ रहा है 249.99 kilo newton per meter इसी तरह से हम देख लेते हैं shear force डबल क्लिक करके देख लेते हैं shear force bending यहां पर shear पर वाई पर क्लिक करेंगे shear तो आएगा आपको 25 25 ही तो shear आ रहा है 25 अब हम चेक करते हैं deflection तो bending में को deactivate deflection को activate और result view value beam bending को हटा देंगे और displacement को क्लिक कर देंगे तो 2.797 inches इसको भी convert कर लेते हैं length हम inches को convert कर रहे हैं meter में यह mm में तो कितना 2.797 यानि की 71 mm हमारा आ रहा है इसमें exact लिख लेते हैं 71.04380 mm ठीक है और यह आ रहा है हमारा shear force किलो न्यूटन में यह जो आ रहा है हमारा आ रहा है किलो न्यूटन पर मीटर और reaction भी आ रही है हमारी किलो न्यूटन में तो यह हमारे result है stat pro से और हम यह result अब देखेंगे e-tab में चलिए अब इसको close कर देते है stat को e-tab हमारा open है यहां पर new project करते हैं यहां से e-tab में e-tab 2016 है जैसी new project करेंगे यहां पर यह window आ जाएगी यहां पर हम करेंगे यहां पर एक grid बन जाएगे एक 2-3 store है कि हमें किसी चीच की जरूत नहीं हमें तो एक span चाहिए beam draw करने के लिए तो हमने यहां से एक beam लिया और इस पर ड्रो कर दिया ड्रो करने से पहले हमें define करना होगा beam का material तो material से तो depend करता है नहीं क्योंकि हमने self weight नहीं दिया है तो material कोई भी ले सकते हैं जो पहले से define नहीं है यहां पर अजीब हो नाम के तो हम cross section करते हैं उस पर भी depend नहीं करता है लेकिन cross section एक बार कर लेते हैं section frame frame section और यहां पर हम करते हैं add new property rectangle और आपको कितना लिया था हमने 300 mm by 300 mm ओके कर दिया section 1 है इसका नाम इसका नाम डाल देते हैं beam ठीक है ओके यह beam आ गया जब आप यहां से beam click करते हो beam draw करने के लिए तो यहां property में उसी beam को select कर लो जो आपने बनाए देखो यहां पर आ गया अब हम इस पर यहां पर click करते हैं click करते हैं beam बन गया है यहां पर support लगानी है हमें तो joint को select किया assign joint restraint roller है हमारे पास तो roller यहां पर इस joint को select किया assign joint restraint यह हमारी pin है pin को select किया ok कर दिया फिर beam को select करना है और दुबारा assign में जाना है हमें लगाना है frame load यानि की point load point load हमें कहां लगाना है 5 meter पे कितना 50 और direction क्या होगी force की gravity यह लग गया है बस इसको analyze करने से करेंगे तो save के लिए पूछेगा save कर देते हैं और यह analyze हो गया आप सबसे पहले इसकी reaction के लिए यहां पर देखिए रहा reaction icon आइफ जेट देखना है हमें तो कितना आ रहा है 35.6 जबकि आना कितना चाहिए 25 क्योंकि इन्होंने self aid भी ले लिया है तो पहले हमें self aid 0 करना होगा तो पहले हमें इसके analysis को रोकना होगा इस log पे click करना है yes करना ह beam को select करना है और हमें जाना है assign और assign में जाना है beam को बोलते है frame frame में जाना है property modifier यह रहा और इसमें हमें self weight में जो mass और weight इसको 0 कर देना है okay कर देना है PM का मतलब है आपका property modify अब analyze कीजिए इसको और आप reaction चेक करजिए 25 25 तो reaction कितनी हा रही है हमारी 25 अब bending moment चेक करते हैं तो bending moment के लिए यह diagram में M33 MZ में bending moment होती है value के लिए दोबारा जाते हैं यहाँ पर value का option भी होगा जिस पर click करेंगे तो value भी show करेगा 125 bending moment 125 यूनिट क्या है इसकी दोबारा ऐसे एक बढ़ जाते हैं bending moment की unit से आपकी किलो न्यूटन पर मीटर तो हमारे stat में तो कुछ और आ रही थी कोई नहीं अब shear force चेक करते हैं 25 25 shear force आ रहा है 25 अब देखते हैं deflection तो deflection के लिए यह है हमारे पास deflection की value अगर हमें देखनी है तो ऐसे कीजिए इस beam पर जब deflection आप देख रहे हैं यहां पर तो show contour user define आप ऐसा भी कर सकते हैं कि इसको analyze कीजिए और इसको diagram को पर right click कीजिए sorry इसको analyze करना होगा पहले कि अनलाइस करने के वाद bending moment पर okay कीजिए इस पर right click करेंगे तो यहां पर deflection आ रहा है 62.087 mm देखिए bending moment 125 shear force इतना आ रहा है 50 kilo newton 25 25 सारी चीज है हमारी ठीक है 10 meter का span है bending moment हमारा अलगा रहा है और deflection अलगा रहा है 62.087 0.087 यह आ रहा है अब हम जाते हैं stat pro में open करता हूं मैं दोबार से stat pro सबसे पहले में stat pro की unit ठीक करता हूं तो यहां पर हम फाइल में जाके default unit हमें ठीक करनी होगी configuration यहां metric करेंगे ओके अब जो हमने structure बनाया तो उसे को open करते हैं deflection check करते हैं double click करके भी check कर सकते हैं deflection 71 और इसमें कितना आ रहा है हमारा 62 deflection तो अलगा रहा है एक बार लॉड वर्ट सब चेक कर लेते हैं कि फिफ्टी किलो न्यूटन का लोड लगा हुआ है और इसकी लेंद्ध क्या है 32 feet यहां से unit change करते हैं मीटर और इसको हटा के दुबारा से 10 मीटर लेंद्ध है लोड की value है आपकी 50 किलो न्यूटन पिन सपोर्ट रोलर सपोर्ट सब कुछ सेम है फिर यह क्यों आ रहा है इसे चेक करते हैं अब e-tab में 62.0 87 mm आ रहा है यहां पर भी चीज़ चेक कर लेते हैं 50 10 मीटर 50 किलो न्यूटन का लोड लगा हुआ है ठीक है shear force 25 आ रहा है इसका मतलब ठीक है लोड बंडिंग में 125 अगर स्टैड में हम चेक करते हैं तो double click एक बार analyze करना हुआ बंडिंग में 125 ही आ रहा है यह ठीक आ रहा है हमारे conversion में कुछ गलती थी 125 में बंडिंग में इस कर्रेक्ट पर दिफ्लेक्शन शेयर फोड दिफ्लेक्शन में क्या आ रहा है 71.005 mm अगर हम पौस्ट पॉस्ट पर सिंग में जा के डेफ्लेक्शन चेक करें तो 71.005 mm जा रहा है डेफ्लेक्शन और इसमें आ रहा है आपका हुम, deflection अलगा रहा है है इसके वारे में रखो थोड़ा चा अनलिस आर अरंदी करना होगा तो वार अरंदी करने के बाद मिन एक और वीडियो बनाऊंगा तो आज के लिए इतना ही हमारा bending में श्क्राइब हो चम्र एक्षन झाल झाल